आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, केमिस्ट्री, फिजिक्स और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
So question में पूछा जा रहा है कि बनाना क्रॉप जो है वो हमारे फार्मर्स के द्वारा कैसे कल्टीवेट करी जाती है विदाउट सोइंग ऑफ सीड्स, यानी कि वो बीज नहीं बोते हैं, इसके बावजूद भी हमारे जो किसान होते हैं वो बनाना क्रॉप को कल्टीवेट करने में सक्षम है। अब ये कैसे प्लांट हमारा प्रोपेगेट होता है, तो हमें ये पता है हमारा जो बनाना है इसके पास क्या है, एक स्टेम मॉडिफिकेशन है, ठीक है, स्टेम मॉडिफिकेशन है जिसका नाम क्या होता है, स्टेम मॉडिफिकेशन का नाम है इसका राइजोम। तो ये राइजोम जो है इसकी वजह से यहाँ पर क्या होता है, छोटे-छोटे नए-नए प्लांट्स भी बन जाते हैं। ये अगर मान लीजिए हमारा मदर प्लांट है, ये हमारी मदर प्लांट है, तो इसके चारों तरफ आप यहाँ पर ये देख सकते हैं, ये क्या है, ये हमारे इसके राइजोम से निकले हुए नए ऑफस्प्रिंग्स हैं। ये हमारा बेसिकली काम कैसा करता है, ये हमारा काम करता है प्रोपाग्यूल का, ठीक है। तो ये हमारे बेसिकली वेजिटेटिव प्रोपागेशन में काम आता है। फार्मर्स क्या करते हैं, इसी को यहाँ से निकाल देते हैं, कट मार देते हैं यहाँ पर, इतना कि हमारा जो मदर प्लांट है यहाँ पर उसके पास काफ़ी रूट्स रहे जिससे कि ये कहीं मर ना जाए। फिर क्या होता है, इसको हमने अलग से प्लांट कर देना होता है और इससे हमारी जो बनाना क्रॉप है ये प्रोपागेट हो जाता है। तो यहाँ पर प्रोपागेशन जो यूज़ हो रही है, वेजिटेटिव प्रोपागेशन का जो मेथड है ये वेजिटेटिव प्रोपागेशन, तो इसमें हमारी एक तो कोई भी यहाँ पर सेक्सुअल रिप्रोडक्शन का यूटिलाइजेशन नहीं हो रहा है, सेक्सुअल रिप्रोडक्शन होता तो सीड्स बनते, पर यहाँ बिना सीड्स के भी हम राइजोम की सहायता से क्या कर सकते हैं, बनाना को प्रोपागेट। तो ये हो जाता हमारा आंसर। Thank you.
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या व्हाट्सएप कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।